नमस्कार मैं हूँ जूही वर्मा और आप देख रहे हैं न्यूज लाइव एमपी मध्य प्रदेश की मुख्यमंत्री शिवरासिंग चौहान की एक डिमांड पर जोतिराजति सिंधिया ने भी मोहर लगा दी है और ये डिमांड है कि आने वाला जो बजट है अभी जो बजट सत्र शुरू होना है फिर उस बजट में हर प्रदेश को कुछ सौगाते मिलेंगी उनके लिए बजट मिलेगा इस बजट में मुख्यमंत्री शिवरासिंग चौहान की तरह ही राजसभासांसत जोतिराजति सिंधिया ने भी अच्छे बजट की मांग की है और उन्होंने उम्मीद जताई है कि इस बार मध्यप्रदेश को जितने भी विकासकारे जितनी भी योजनाय पेंडिंग पड़ लाज किया है इन खास मांगो में एक तो चंबल का पानी एक मॉलैन में इसकी लिए सब्सक्राण इसके लिए भी उन्होंने मांग किये कि ऐसे कुछ योजना है ऐसा कुछ बजट तैयार हो कि ये कलाकार जादा से जादा पनप सके इसके अलावा गौलियर चंदेरी और ओर्चा जैसे जो एरियाज है जो मध्यप्रदेश की पहचान बने हुए है लेकिन यहां पर पर्रेटन उतना विक्सित नहीं है इन जगों के टूरिजम के विकास के लिए भी सिंधिया ने पत्र में मेंशिन किया है इसके अलावा गौलियर चंबल की जो तमाम इलाके हैं उन्होंने मांग कि है कि यहां पर जितनी भी योजनाय शुरू होनी है जो जो विकासकार अधूरे पूरा बजट मिलना चाहिए सर्फ इतना ही नहीं सिंधिया ने ये पूरी उमीद भी जताई है इस बार उन्होंने ये दावा भी किया है कि इस बार मध्युद्यप्रदेश के खाते में बहुत सारी सोगाते आने वाली हैं इस केंदुरी बजट में इस केंदुरी बजट बहुत खास होगा अब देखना ये है कि मध्यप्रदेश के दो दमदार नेता शिवराज सिंग चौहान और जोतिरादित्य सिंधिया जब एक सुर में वकालत कर रहे हैं मध्यप्रदेश की योजनाओं की कि क्या लाब मध्यप्रदेश को मिलना जाहिए इस बजट में तो उन